किसानों के आंधोलन को लेकर इस वक्त हमारे साथ मौझूद हैं केंद्रि कृषी मंत्री अर्जुन मुंडा सहाथ तेरा महीने बाद अर्जुम्डा सहब फिर साइकल वहीं का वहीं आ गया फिर उसी तरह से बॉडरों पर किसानों का प्रदर्शन और दिल्ली कूच करने की बाद ये आपके कृशी मंत्री बनते ही ये जो है और सर पर आ गया belगातार संबाद के माधिम से जब हम किसी चीज पर आगे बढ़ते हैं तो उसका समधान निकालता है पहले भी संबाद हुए है अभी भी संबाद जारी है बहुत सारे कारे हुए हैं बहुत सारे कारे के लिए हम चाहते हैं संबाद जारी रहे तो कुल मिलाकर के भारत सरकार लगातार पिछले अपने कारेकाल में जब कोबीड जैसे महामारी के साथ लड़ते हुए सभी को साथ लेकर किसानों के हितों की रक्षा करते हुए कैसे आगे बढ़े यह सुनिस्चित की है तो मैं मानता हूँ कि यह सरकार पूर्णों रूप से प्रतिबद है किसानों के लिए और किसानों के साथ मिलकर के अस्थाई समाधान करने के वामले में आज भी आसान वी थे आपने तीन तीन वारता की किसानों से खुद चंटी घड़ भी गए, ये पेच जाकर किस जगा पे फ़स रहा है, सरकार और किसानों के बीच पे सहमती क्यों नहीं बन पा रही है, पहले भी नहीं बन पा रही थी, अब भी नहीं बन पा रही है, आखिर यह कितना बड़ा मुद्दा है जो बीच वो फस रहा है देखे हम अस्ताई समाधान चाहते हैं हम कांग्रेस नहीं है कांग्रेस घोसना करके पीछे हड़ जाती है और यहीं हुआ है इसलिए कांग्रेस आज जब इस बात को कह रही है तो वो खुद को था करें कितना और संब्यदंसिल हैं किसान कह रहे हैं किसान चाहिए जो चाहर कानून वहापस ले लिए गये लेकिन जो इंस पी पर जो एक और बनाने की बात थी वहाँ पर मामला भी भी पेश देखे आएसा मामला जैसे आपने कहा ना कि उन सारे मामले पर एक रचनात्मक तरीकिशह से स्पस्टी करन देते हुए सहमती बन गई पर कुछ जैसे आपने कहा में मिधा सब्हु साद का पर दंगे के बहुता है तो इसके दोनों को या कई में रखा ज़ाते हैं तो उन परंसों में किसान की क्या भूमिका होगी ये करने के लिए हमने कमिटी किसानों के उस में कोई नाम नहीं दिया वो अलग बात है लेकिन अब ठीक है उसमें नहीं दिया नहीं दिया कोई बात ने लेकिन आप आज जब बात कर रहे हैं आज मैं यह कह रहा हूं कि आपके पक्ष सिर्प मांगों के आधार पर ही नहीं बलके आपके पक्ष रचनात्मक द्रिश्टि से इस रूप में आए कि जब हम कानून के बारे में बात कर रहे हैं तो सभी पक्ष को किसान समझ करके कैसे क्योंकि यह कुछ राज्यों के लिए अलग परस्तिती है कुछ जगाओं के लिए अलग है और यह सब्जेक्ट है तो हमें कानून बना से पहले हमारी सभी राज्यों के साथ इस बात पर कि कौन सा बिधी अपनाएंगे वह हमें सुनिस्षित करना है सौमी नाथन कमीटी की 2004 की रिपोर्ट 20 साल हो गए अब इसका क्या हो गए दो हजार अठारा में जो हमने नोटिफाई किया वह लगू है और इसी वज़ा से MSP में खरीद धाई गुना बढ़ी और उसे देख करके किसानों का उत्पादन भी आप देखिए कि जहां खादाने प्रोडक्शन 246 मेट्रिक टन था वो 330 मिलियन टन से उपर हो गई जहां 246 मिलियन टन था वो 330 पहुंच गई बजट्री एलोकेशन के साब से बजट्री एलोकेशन में आप देखिए कि यूपिय के सासनकाल में 27,000 करोड बजट था आज एक लाग 24,000 करोड बजट है यह किसानों के लिए इसा है कि किसानों को जादे से जादे लाब कैसे मिले इसी बात के लिए तो बजट में इतना प्रोविजन किया गया है कि उसको कैसे अधिक से अधिक उनके हितों की चिंता के जाए पर हितों की चिंता और बेहतर तरीके से करने के लिए जदी कोई चिंता करता है तो उस चिंता में सामिल होना चाहिए कि उसको कैसे किया जाए यह हो यह एक विसे है कैसे हो यह दूसरा विसे है तो कैसे हो के लिए तो बैट के चर्चा करना पड़एगा ना अब ये जो तनाओ बढ़ा है फिर से काते फिर से बैरिकेड फिर से टनाओ फिर से तरेक्टर फिर से गर्ष्ण है देखे यह एक तो agriculture राज्य के subject में से आता है जिसमें केंदर फुली समर्थन देता है सपोर्ट करता है और उसके लिए एक सहमती बना करके रास्ता अपनाता है पर वह सहमती बनाने के लिए जो एक फोरम होना चाहिए उस फोरम पे कैसे हम बादचीत को आगे बढ़ाएं इसके लिए तो समझना पड़ता है अब उ मन थैया त्यूंकि उस कमिट्टी में रहेंगे तभी तो टाइम बॉंड की बाते हो सकती है अब वो कहते हैं यह करिए कैसे करिए यह पध़ती की तरीके से की इस बात को वी तो समझना पड़ेगा क्योंके केसे देश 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 के सारे पुक्षों को ध्यान में रखते हुए करना ज़रूरा और इसके लिए प्रतिवद्ध है अभी हम अब बारता के लिए तैयार आप कर चर्चा के लिए मैंने कल छोड़ा है क्योंकि मैं बैठक में बैठा हुआ था वो इस बात को ले करके थोड़ा सा पहले ही यानि बैठक खत्म नहीं उसके पहले ही कुछ-कुछ बाते इस तरीके से कहा जो मुझे लगता है कि देश के किसानों के लिए वो और भी जरूरत है बातों को ध्यान में रखने के इतनी जल्दवाजी से ही किसी समास्या का समाधान नहीं होता है हम आसान भी थे हैं